आज 17 सितंबर को कॉंग्रेस ने हैदराबाद के पेरिफेरी में स्थित तुक्कुगुदा में 100 एकड में अपनी भारी रैली का आयोजन किया। पार्टी के नेता भूमी मालिक किसानों को रैली को आयोजन करने की अनुमती देने के लिए मनाने के बाद अब लाखों लोगों को उनके प्रदर्शन के लिए जुटाने में व्यस्त है। यह प्रदर्शन नई निर्मित कॉंग्रेस वोकिंग कमेटी CWC की पहली मीटिंग के एक दिन बाद होने की योजना थी। CWC पार्टी का सर्वोच्च निर्णय निर्मान शरीर है और इसमें सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, अशोग गहलोट, सचिन पाइलेट और AICC प्रेसिडेंट मली करजुन खरगे जैसे पार्टी के शीर्षनेता भाग लेते हैं। इसके साथ ही सार्वजनिक मीटिंग में भी भाग लेंगे। इसके बीच, राज्य कॉंग्रेस अध्यक्ष ए रेवन्त रेड़ी ने 9 सितमबर को मीडिया के साथ बात करते हुए कहा कि IT मंत्री और B.R.S. कामकाजी प्रेसिडेंट के T.K. रामा राव ने होटल के करने के खिलाफ। उन्होंने कहा कि B.R.S. सरकार ने सार्वजनिक मीटिंग की अनुमती देने की कोशिश करके छिल्लर, सस्ता, राजनीती का सहारा लिया है। उन्होंने कहा कि अगर रैली होती है तो B.R.S. की हालत सचमुच ही खराब हो जाएगी। कॉंग्रेस पार्टी क परेड ग्राउंड्स का उप्योग की अनुमती प्राप करने के प्रयास असंभावित था क्योंकि इसका प्रशासनिक प्राधिकृत्य रक्षा मंत्राले के अधीन आता था। विक्त मंत्री अमिच शाह भी संभावना है कि वहां उसी स्थल पर तेलंगाना मुक्ती दिवस क आधिकारिक कारेक्रम में भाग लेंगे। पार्टी ने फिर शहर के पाउंड स्थेडियम को संभावित स्थल के रूप में विचार किया, लेकिन उन्हें पुलीस की अनुमती की संभावना को लेकर संशय था, जिसे कॉंग्रेस ने बियारे सरकार के द्वारा इंकार किया जाने की संभावना थी। रेवन्थ रेडडी ने यह स्पष्ट किया कि उनकी पहली पसंद परेड ग्राउंड्स पर थी, लेकिन भाजपा के नेत्रित्व वाली केंड्र सरकार ने भूमी की मिलकर होने वाली अधिकार की वजह से अनुमती देने से मना कर दिया था। राजनेती में बहुत जरूरी होता है कि हमें मालुम हो कि हम किस्ते लड़ रहे हैं, जो शक्ति हमारे खिलाफ खड़ी है, वो क्या है, ये समझना सबसे जरूरी चीज़ होती है। तेलंगाना में कॉंग्रेस पार्टी सिर्फ टी आरेस से नहीं लड़ रही है, कॉंग्रेस पार्टी, टी आरेस, बीजेपी और एम आएम के खिलाफ लड़ रही है। पोरार तुन नामों। ये अपने आपको अलग-अलग पार्टीयां कहती हैं, मगर ये सारी की सारी एक साथ मिलकर काम कर रही है। इवान नी वेर वेर पार्टी गा आउपर ते गा नी, बीजेपी एम आएम तेलेंगा नो कल्ठी पोया ही। टी आराइस को मैंने अपनी आँखों से लोगसभा में देखा है। ने नो लोगसभा पार्लेमेंट लो बीजेपी को उनकी जरूरत पड़ी, एक दम उनके लोगों ने पूरा समर्थन किया। पार्लेमेंट लो बीजेपी की आउसर मुना पड़ला, बीजेपी लो मदद भलकिन लो। किसान बिल में जरूरत पड़ी, नरेंद्र मोधी टी ने एक इशारा किया, बी आरेस एक दम उनके साथ खड़ी हो गई। नरेंद्र मोधी ए विशारा इस्ते, बी आरेस वालू, नरेंद्र मोधी हैं बड़ी प्रान अजेस्तु नारू। राश्ट्रपती के चुनाओं में मदद की जरूरत पड़ी, वाइस प्रेसिडन्ट के चुनाओं में मदद की जरूरत पड़ी, एक इशारा किया, पूरा समर्थन मिला। राश्ट्रपती निकल लो, उपर राश्ट्रपती निकल लो, बी आरेस पार्टी, बी जेपी की मदद पल किन दी, जी एस्ती में समर्थन दिया, जी एस्ती की बी आरेस पार्टी मदद पल किन दी, जब भी बी जेपी को जरूरत पड़ी, बी आरेस ने एक दम उनकी मदद ये पुड़ु BJP के आउसरम बढ़ते BRS वाल एमबड निलपड़ रू आज देखिए हमने आज पबलिक मीटिंग के लिए दिन चुना तीनों के तीनों ने अपनी मीटिंग एक साथ की ये रोधू मनम मीटिंग बढ़ कुना वानी मुकुर की मुकुरू मनम मीटिंग डिस्टेब जेड़ा रुकी वोड वेर ये मीटिंग बढ़ कुना रु क्यों? क्योंकि हमारी मीटिंग को वो तीनों गे तीनों डिस्टरब करना चाठे से BJP, BRS, MOD P나 मूल पार्टी ले गोडाम मून को नहीं डिस्टरब कर पाए तानी तलंगान लो कॉंग्रेस पार्टी की बलंगा हुंदी यह वरूटी से अवकरशन ले दू। इसके बाद शाम को फोन कॉल चलेगी, एक दूसरे से बात करेंगे और कहेंगे भई, कॉंग्रेस पार्टी को रोकने का कोई और तरीका निकालना पडेगा। कॉंग्रेस पार्टी, बलंगा लेंगा ना टपन सरीगा, मि रंदर उणा, ऐक और चीज़ देखिये। एक और शीज देखिए इनको का विश्यों जैचे से कमने चाली विपक्ष के हर नेता पर कोई ना कोई केस है प्रति प्रक्षाला अंदर ना एकुल पाई यह दो केस हुण न दी ED, CBI, Income Tax सारे के सारे विपक्ष के नेताओं के पीछे पड़े रहते हैं ED, CBI, Income Tax Department लो प्रति प्रक्षाला ना एकुल अंदर पाई न गुड़ा केस हुण बटन जरुगिंदी मगर तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर के खिलाफ कोई केस नहीं है खानी तेलंगाना मुक्यमंत्र केस ही हर भई, BJP वड़ो ये केस हुण बटन जरुगिंदी MIM के नेताओं के खिलाफ कोई केस नहीं है MIM ना एकुल पाई ये केस हुण बटन जरुगिंदी सिरफ विपक्ष पर आक्रमन होता है नरेंद्र मोधी जी अपने लोगों पे कभी आक्रमन नहीं करते है नरेंद्र मोधी जी अपने लोगों पे कोई भी केस नहीं है नरेंद्र मोधी जी अरू, मुख्यमंत्री केस यारू, असावूतिन OEC नी थनमन्चिलुगा पाविस्टरणिक अवट्टी वालमीद एक केस नुपेट लेदू ब्रश्टा चार के सब रेकोर्ड तोड़ दिये मगर ED, CBI, Income Tax कोई केस नहीं आज मैं सोन्या जी का भाषन देख रहा था और मैं सोच रहा था जो सोन्या जी कहती है, वो कर डालती है जो सोन्या जी कहती है, वो कर डालती है सोन्या गांदिगारू, ये माद इससे थप पनिसरी का माद निलबेट कुंटारू चाहि कुछ भी हो जाए जोरों से नहीं बोलती है मगर एक बार उन्होंने बात कह दी तो फिर वो कर के दिखा देती है ये में जर्गिना, येंत नस्त पोईना सोन्या गांदिगारू, इच्छी ना माद निलबेट कुणणारा जेपी ने मना जेटनारू 2004 में उन्होंने आपसे कहा था कि तेलेंगाना के बारे में कॉंग्रेस पार्टी सोचेगी और एक बार उन्होंने कह दिया तो फिर कर के दिखा दिया और आपका जो सपना था तेलेंगाना स्टेट का सपना जिसके लिए आपने कून पसीना कुर्बानी दी थी उस सपने को सोन्या जी ने आपके साथ मिल कर पूरा किया बी आरेस को हम बी जेपी रिष्टेदार समिती कहते हैं पूरा का पूरा फाइदा चीफ मिनिस्टर के परिवार को मिलता है इकड़ा मत्तों अन्नी लाबाल गुड़ा अन्नी बेनिफिट्स गुड़ा मुख्यमंत्री कुटुम्बानी के चलते ही हमने तेलंगाना को स्टेट होड केसी आर के फाइदे के लिए नहीं दिया था केसी आर जी के परिवार के फाइदे के लिए नहीं दिया था हमने तेलंगाना को स्टेट होड तेलंगाना के गरीबों के लिए किसानों के लिए माताओं के लिए मज़ denominator के लिए दिया था तेलंगाना रास्टरों वे और पार्ट चेसंुंदी, तेलंगाना के गरीब लोगों को, किसानों को, मज़ूरों को, छोटे दुकानदारों को, महिलाओं को, युवाओं को फाइदा नहीं पहुचा हमने पहले आपको तेलेंगाना की स्टेट हुट की गारंटी दी थी हमने मेमू तेलेंगाना रास्ट्रों इस्तमनी गारंटी इचिनमू और जो हमने कहा जो सौन्या जी ने कहा था वो कॉंग्रेस पार्टी ने आपके साथ मिलके पूरा किया तेलेंगाना रास्टों गारंटी इचि तेलेंगाना रास्टों इयर पार्टी सिंदी कॉंग्रेस पार्टी सौ दिन के अंदर बी आरेस की सरकार यहां से हट जाएगी इसको कोई नहीं रोक सकता यह वरू आप ले रू चाहे BJP चाहे चाहे MIM चाहे चाहे BS चाहे यह सरकार बदलेगी बदलेगी